आज मैंने तीसरा पेरेंट खोया है, वो कहीं भार जाते हैं, तो ये नहीं कोई स्टाफ अलग टेबल पे खा रहे हैं, सब एक साथ खाते थे, सब एक साथ रहते थे, सब एक साथ प्यार से रहते थे, टाडस आपका मुझे मिस्स कॉल जाई, तो जब मैं एरकराफ से निकला, मैं उनको फोन किया, उनके कहा, देखो, मैं Bucking Palace नहीं आ पाऊंगा, वैंने कहा क्यों, नहीं टीटो बिमार है, टीटो उनका जर्मन शब्रट, मैंने कहा, means, he says नहीं, तो मैंने उस टाइम परिंस चार्ल्स को जाके बोला, उनने कहा, देखो, यह है इंसान, जो हर आदमी, हर क आशू के बारे में सोचता है ये इंसानियत है पहले पिता जी और फिर उसके बाद माता जी को खोया है आज मैंने तीसरा पैरेंट खोया है और ये सिर्फ कहने की बाते नहीं है क्योंकि देखे मैं उनको 1990 से जानता हूं 34 साल और मेरी उमर 61 है तो आदी जिन्दगी मैं उनको जानता था और जितना सने उन्होंने मुझे दिया जितना प्यार जितनी विनमरता से वो पेश आए मैं कौन हूं कुछ भी नहीं उनके पास पूरी दुनिया थी पर उन्हें ये लगता था कि भी हां कि मैं अगर सुहिल के साथ बैठूंगा तो हसी मजाग होगा और एक बात है मिस्टर टाटा में एक खासियत ये थी कि वो सच के पहरेदार थे अगर आप उनको सच अड्वाइस दे थे उनको वही पसंद था वो उनमें से नहीं थे कि भी आप उनकी हां में हां मिलाओ तो वो जो उनकी खासियती वो बहुत युनिक थी एक चीज़े को एक सफल बिजनसमें थे ये सभी लोग जानते हैं उनकी फिलांत्रफी के बारे में भी बड़ बहुत किसे मश्जूर है लेकिन एक यूमन बीइंग के तौर पे कैसे थे वो एक पसनल तज उनका लोगों के प्रति होता था अपना स्टाफ अपने दोस्त या अगर इनसान अपने कुटों की हिफाज़त कर सकता है प्यार से और मैं आपको बोलू जब बंबे हाउस रेनोवेट हुआ और चंदर सेकरन जी चेर्मन थे और अभी भी हैं जब बंबे हाउस रेनोवेट हुआ रदन डाड़ा ने इंसिस्ट किया कि एक एरिया सिर्फ ऐसको अंदर जाने की पूरी परमिशन है ये इंसानियत है इनसानियत ये नहीं कि आप सिर्फ अपने लोगों में अच्छे रहें पर इंसानियत ये होती है कि जब तप्ते का सबसे जो वीक आदमी है उसके साथ आपका जो वियवार है वो इनसानियत है मैं आपको एक बाद बोलू, मैंने ये लिखा भी हुआ है, 2008 में मैंने लेखा था, मैं नरेंद्र मोधी जी के घर था गांधी नगर में, तो उनने मुझे पूछा कल कहा जा रही है, तो मैंने कहा बंबई, तो उनने कहा जब रदन टाटा को अगर मिलोगे, तो मिस्टर टाटा को बूलना की नैनो यहां ले आएं, तो मैंने ये मेसेज कम्यूनिकेट की, उसके बाद, और ये नरेंद्र मोधी की भी, you know, you have to give him credit, उ उनने देखा कि एक परिवार एक स्कूटर पे भीग रहा है, तो उनने कहा हम लोग एक लाकी गाड़ी क्यों नहीं बना सकते हैं, और वो ही हुआ, पर मैं अब ये बोलना नहीं चाहता, कॉम्पटिशन ने एक बहुत ही भ्यानक रोल प्ले किया था, उसके बारे में ये अच्छी तरह जानते हैं, और कोई नहीं जानता, उनने चेर्मेन सिब्से रिटार मोने के बाद नहीं काम कर पाना, तो उसके इसमें इन्वेस्मेंट जहां जहां भी लगाए, वो सारे बहुत अच्छी तरह कि इसमें कुई तो मैं आपको बोल रहा हूं, वो क्योंकि रतन टाटा ने इन्वेस्ट किया, तो उनने प्रोस्तान किया, उनने इंकरेजमेंट दी, ये कोई नहीं करता, उनकी मैं कई सारे ऐसे चोड़ने हैं, जो मश्रूव हैं कि जब उन्होंने एक छोटे हुमेने इन्वेस्ट के लिए कुछ बहुत बड़ा एक स्टेप लिया हूं, तो कि चार्ल्ज ने उस टाइम प्रिंस चाल्ज थे, बखिंगम पालस में उनने लाइफ टाम अचीवमेंट अवाट देना था, तो मैं तीन दिन चार दिन पहले लंडन पहुंच गया, तो टाड़स आपका मुझे मिस्स कॉल आई, तो जब मैं एर्पूर्ट से निकला, मै तो मैंने को फोन किया, उनने कहा, देखो, मैं बखिंगम पालस नहीं आपाऊंगा, मैंने कहा, क्यों, नहीं टीटो बिमार है, टीटो उनका जमन शेबद, मैंने कह, मिस्स नहीं, तो मैंने उस टेम प्रिंस चाल्ज को जा के बोला, उनने कह, देखो, यह है इंसान, जो हर आदमी, हर कुटे, हर पशू के बारे में सोचता है, ये इंसानियत है। भारत का रतन, बस वो यही चाहते थे, कि लोग उन्हें प्यार से, विनम रता से और मो से याद कने, उन्हें कोई अवार्ड आउनर जो थी, कोई अवार्ड आउनर ऐसी नहीं है, जो उन्हें नहीं मिली, वो भारत के रतन है, भारत के रतन रहेंगे, और मैं समझता हूँ कि रतन टाटा शायद स्वर्ग चले गए हैं, ये इस लेफ्ट, अब दुनिया में नहीं रहे, पर हमार हमारे दिलों में, हमारे दिमाग में, हमारी संस्कृति में वो जरूर रहेंगे. एक लॉंग पेंटिंग डिमांड है, जो परे कंट्री में में काफी लोग दिमांग करते रहें कि रतन टाटा को भारत दिया जाना चाहिए, एक बिजनेसमेंच जिसमें फिलन्टोफी को एक नहीं हाईट दी, एक देश पर अज़िए, और उसमें मैंने मोधी जी को टैक कि जाना है कि भाई मेरे हिसाब से और कोई आदमी इस दुनिया में नहीं है, अमारे देश में नहीं है, जिसे भारत रतना और डिजर्विंग होना चाहिए, जो लोगों को याद आती हैं और भावुक कर जाती है, आप भी उसमें पर आमरे साथ बात करते हैं, भावुक हो रह लिए वो पिता समान थे, दोस्त थे और उससे ज्यादे मैं आपको क्या कहूं इस समय पे, इस समय पे जो चोट सिर्फ मुझे नहीं, ये गलत बात है कि सिर्फ मैं भावुक हूं, आप देखिए, आप लोगों से पूछिए, मैंने ऐसा कभी नहीं देखा और ये रतन टाट का बड़पन है, बहुत बढ़िया, क्योंकि चंद्र सेकरन जी जो चेर्मन है और नोल टाटा और मैली मिस्त्री जो टाटा ट्रस में है, वो देखेंगे कि जो लेगसी टाटा हाउस की है, हाउस अफ टाटा की है, वो क्यामत रहे